है ना, जो मृणाल सर बोलते हैं कि डबल मजदूरी मत करो, तो अगर आप दो लोग साथ में पढ़ रहे हो तो जो टॉपिक उन्होंने अच्छे से तैयार कर लिया है, उनके नोट्स बना लिए हैं, तो आप उन पर इतनी मेहनत मत करो। उनके नोट्स से आप पढ़ लो, आपको लगे आपको फिर से बनाने हैं तो आप उसी नोट्स को अपना बना लो। आप खुद से कंटेंट नहीं ढूंढ रहे हो, ये बहुत हेल्प हो जाती है। आप डिस्कस कर रहे हो साथ में, उसी चीज़ को रिवाइज कर रहे हो तो रिवीजन हो रहा है इससे।
स्ट्रॉन्ग पॉइंट हमारा यही था और इसीलिए हमारा सिलेक्शन भी हुआ है दोनों का।
कुछ चीज़ें ऐसी चीज़ें होती होंगी कि जिस तरह से अगर आपको नहीं पता रहता था तो बहन से पूछ लेते थे, या बहन को अगर कुछ चीज़ें नहीं पता रहता था, ये सब चीज़ होता था।
ये ज़रूर होता था, ये था जब आप पढ़ रहे हैं साथ में तो ये चीज़ें
मेरा 8वां रैंक है।
आपका
12वां रैंक
क्या आप लोग तैयारी घर से रहकर करते थे या किसी कोचिंग संस्थान से
अब नैनी में हमारा घर है, ज़्यादातर तैयारी वहीं से हुई है नैनी से।
करते थे?
और बाकी कोरोना लॉकडाउन में हम लोग गाँव में भी 7-8 महीने रहे, गाँव से भी ठीक ठाक तैयारी हुई।
प्रयागराज के मेजा विधानसभा के रहने वाले जो है तेंदुआ गांव के दो सगे भाई बहनों ने टॉप किया PCS में। कौन क्या रैंक थी उनकी आपको बताते हैं उनसे बात करने के बाद। शुभ नाम क्या है आपका?
Vivek Kumar Singh.
शुभ नाम क्या?
Sandhya Singh
आप लोग दोनों सगे भाई बहन हैं?
बिल्कुल,
बड़ा कौन है, आप हैं कि?
मैं बड़ा हूँ।
अच्छा, क्या किस तरह से तैयारी वगैरह हुआ करती थी और कैसे ये जो है मुकाम हासिल कर पाए, क्योंकि ये आसान नहीं होता, सबके लिए आसान नहीं होता। कुछ लोग सोच लेते हैं और कुछ लोग कर दिखाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये बताइए दोनों का भाई बहनों का रैंक क्या क्या था, आपका क्या रैंक था?
मेरा 8वां रैंक है।
आपका
12वां रैंक।
क्या आप लोग तैयारी घर से रहकर करते थे या किसी कोचिंग संस्थान से
अब नैनी में हमारा घर है, ज़्यादातर तैयारी वहीं से हुई है नैनी से।
करते थे?
और बाकी कोरोना लॉकडाउन में हम लोग गाँव में भी 7-8 महीने रहे, गाँव से भी ठीक ठाक तैयारी हुई हमारी।
ये PCS civil सेवा परीक्षा निकालने का जो है ख्याल कहाँ से आया और इसमें जाने का ख्याल कहाँ से आया? किसी ने प्रेरणा दिया था या खुद से?
हमारे टीचर्स वगैरह बताते थे, मम्मी पापा का मोटिवेशन था। गांव समाज में भी अधिकारी रैंक की बात होती है, अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं तो लोग कहते हैं कि चलो बेटा अधिकारी बन जाओ, यही आशीर्वाद देते हैं। तो ये दिमाग में था। और बाकी 12वीं के बाद मैंने सोचा कि इस दिशा में कुछ करना है।
प्रयागराज कहीं ना कहीं वो स्थान है, कहीं ना कहीं देखा जाए, जहाँ पर अगर आप ग्रामीण क्षेत्रों में निकल जाएंगे तो आज भी आपको सिर्फ और सिर्फ बहानेबाजी मारते हुए दिखेंगे लड़के कि हमारे पास संसाधन नहीं है, हमारे पास ये चीज़ें नहीं है, माता पिता के द्वारा सपोर्ट नहीं हो पाता क्योंकि ये ऐसा वैसा बोलते हैं। तो आपका क्या किस तरह से रहा है बैकग्राउंड?
अब हमारी प्रारंभिक शिक्षा यहीं से हुई है, गांव में ही। गांव में मैं अच्छा 7 तक पढ़ा हूँ। 7 के बाद मैंने हाई स्कूल माधव ज्ञान केंद्र स्कूल पढ़ता है नैनी में, वहाँ से किया। इंटर मैंने ज्वाला देवी स्कूल पढ़ता है सिविल लाइन्स में, वहाँ से किया। उसके बाद मैंने बीटेक किया RKGIT college Ghaziabad में पढ़ता है, 2019 में वहाँ से कंप्लीट हुआ। उसके बाद मैं तैयारी में लग गया और यही है
भाई बहन दोनों साथ में ही पढ़ाई,
बस सबसे बड़ा स्ट्रांग पॉइंट हमारा यही था और इसीलिए हमारा सिलेक्शन भी हुआ है दोनों का।
कुछ चीज़ें ऐसी चीज़ें होती होंगी कि जिस तरह से अगर आपको नहीं पता रहता था तो बहन से पूछ लेते थे, या बहन को अगर कुछ चीज़ें नहीं पता रहता था, ये सब चीज़ होता था।
ये ज़रूर होता था। ये था जब आप पढ़ रहे हैं साथ में तो ये चीज़ें नॉर्मल हैं।
इसका फ़ायदा किस तरह से ले सकता है कोई भी स्टूडेंट, जैसे भाई बहन दोनों पढ़ रहे हैं, उनको क्या सलाह देना चाहेंगी कि कहते हैं आप इस तरह से आप इसका प्रॉफिट ले सकते हैं अगर दोनों भाई बहन साथ में पढ़ रहे हैं या पढ़ते होंगे तो किस तरह से जो है ज्ञान साझा कर सकते हैं एक दूसरे का, उनको बताइए।
ये है ना जो मृणाल सर बोलते हैं कि डबल मजूरी मत करो, तो अगर आप दो लोग साथ में पढ़ रहे हो तो जो टॉपिक उन्होंने अच्छे से तैयार कर लिया है, उनके नोट्स बना लिए हैं, तो आप उन पर इतनी मेहनत मत करो, उनके नोट्स से आप पढ़ लो, आपको लगे आपको फिर से बनाने हैं तो आप उसी नोट्स को अपना बना लो, आप खुद से कंटेंट नहीं ढूंढ रहे हो, ये बहुत हेल्प हो जाती है। आप डिस्कस कर रहे हो साथ में, उसी चीज़ को रिवाइज कर रहे हो तो रिवीजन हो रहा है इससे, ये चीज़ है।
ये बताइए क्या कहते हैं ये कौन से कितने बार में हुआ है आप लोगों का? इससे पहले भी आप लोगों ने PCS या UPSC का एग्ज़ाम दिया है?
मैंने UPSC का दिया था पिछली बार, तो उसमें मेरा प्री नहीं हुआ था। इस बार दिया है, मेंस अभी दिया है, अभी जो ख़त्म हुआ है मेंस UPSC का, वो मैंने दिया है।
क्या कहते हैं जैसे ये जो PCS है कितने बार PCS आपका ये निकला है?
सर ये मेरा पहला प्रयास था।
पहला प्रयास था, ये जान लीजिए इनका पहला प्रयास था। और आपका
मेरा तीसरा प्रयास था और 2020 में मैंने इंटरव्यू दिया था PCS में, मेरा 10 नंबर सिलेक्शन नहीं हुआ था, फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ था।
तीसरा। जान लीजिए बहन का इनके पहला प्रयास में हुआ है। हालांकि आपको ये बता दे इन्होंने हिम्मत नहीं हारी। पहली बार इनका जब जो है 10 नंबर से गड़बड़ हुआ था, लेकिन लगे रहे और उसका आज परिणाम आप देख सकते हो। देखिए दर्शकों, होता है ना कि जब घर में दो सगे भाई बहन जो है टॉप करते हैं या सफल होते हैं तो संदेश एक अलग जाता है सोसाइटी में, समाज में, कि देखिए दोनों भाई बहन ने मिलकर पढ़ाई किया और आज जो है इतना बड़ा इन्होंने नाम किया। अच्छा ये बताइए क्या किस तरह से अगर कोई जैसे जो देखने वाले हैं, जो दर्शक हैं, अगर तैयारी करना चाहें, उनके अंदर भी अगर आपको देखने के बाद ये उठ रहा हो सवाल कि हमको भी कहते हैं करना चाहिए, तो उनको क्या संदेश देना चाहेंगे?
सर यही है कि आप मन लगा के पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई का कोई शॉर्टकट होता नहीं है, मेहनत आपको करनी पड़ेगी, स्ट्रेटजी आपको खुद की बनानी पड़ेगी और आपको एक साइंटिफिक वे से आप पढ़ाई कीजिए, सिलेबस आप दिमाग में रखिए, आप अपने नोट्स बनाइए खुद के, और इसी तरीके से आप पढ़ाई करते रहिए तो सफलता मिलेगी।
क्या था ऑप्शनल आपका सब्जेक्ट, क्या था आपका?
सर मेरा पॉलिटिकल साइंस था ऑप्शनल।
ये जान लीजिए पॉलिटिकल साइंस था इनका, जो है राजनीतिक शास्त्र इतना आसान सब्जेक्ट नहीं होता। क्या इंटरेस्ट था आपका इस पे?
सर क्योंकि ग्रेजुएशन में ये सब्जेक्ट मिला था तो इंटरेस्ट मैं बहुत ज़्यादा नहीं देखती हूँ, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट ही आप पढ़ो, अगर समझ में आ रहे हैं तो वो इंटरेस्टेड हो ही जाते हैं। ग्रेजुएशन में था सब्जेक्ट तो बेस था, थोड़ी नॉलेज थी, तो लगा यही रख लूँ जब ये पढ़ा हुआ है थोड़ा तो।
आपका क्या था ऑप्शनल?
भूगोल ऑप्शनल था।
ये जान लीजिए इनका भूगोल था, मैप था और उनका पॉलिटिकल साइंस था। दोनों ही भाई बहन अलग अलग सब्जेक्ट को जो है ऑप्शनल लेकर गए और कुछ चीज़ें इनकी मजबूत थी, कुछ चीज़ें उनकी मजबूत थी, तो प्री में जो है एक दूसरे का डिस्कस करके जो है काम होता था,
प्री में तो मतलब कि मैंने यूपीएससी की प्री की तैयारी की थी, मैंने पीसीएस का प्री बहुत तैयार नहीं किया था, तो वो पूरा भैया के गाइडेंस से ही हुआ, इनकी ही वजह से मेरा प्री निकला।
उनके ही वजह से।
<laughs> तो मैं मेंस लिख पाई तो इंटरव्यू हुआ, तो आज यहाँ हूँ, अदरवाइज प्री ही ना निकलता।
ये जान लीजिए इन्होंने पहले भी एग्ज़ाम दिया था और इनको पता था कि इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ यहाँ से क्वेश्चन आता है, और यही सलाह जब ये जान रहे थे तो बहन को बताए और बहन भाई ने आज ये सफलता ले लिया है। और अच्छी तो जो है फैमिली बैकग्राउंड आप लोगों का किस तरह से है इस वक्त बताइएगा।
हमारे माता पिता यहीं हमारे गांव तेंदुआ कला में एक स्कूल चलाते हैं और हम लोग नैनी में रह के तैयारी करते थे। और शिक्षा दीक्षा तो मैंने बताई दी, यहीं इलाहाबाद से ही हुई है।
कहते हैं पिताजी भी ऑलरेडी कहते हैं जो है मतलब बैकग्राउंड फैमिली की पहले से ही एजुकेटेड थी।
नहीं, मतलब स्कूल तो हमने लगभग 4-5 साल पहले शुरू किया है, लेकिन हमारे परिवार में जो है शिक्षा के प्रति जो जागरूकता होती है वो बहुत ज़्यादा थी। और हमेशा मम्मी पापा के अंदर मोटिवेशन था कि हमें अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाना है। हमारी पढ़ाई उनकी पहली प्राथमिकता थी, बाकी सब चीज़ें उनकी अलग प्राथमिकताएँ थीं, इसलिए।
हमारे जिस प्रयागराज में हम लोग रहते हैं उस प्रयागराज के ग्रामीण एरिया में अगर देखा जाए तो ऐसे ऐसे माता पिता हैं जब बच्चों को 12th तक पढ़ाने के बाद शादी कर देते हैं, ठीक है। और आपके माता पिता ने किस तरह से इसको डील किया, किस तरह से आपके अंदर की गुणवत्ता को उन्होंने पहचाना, आपके टैलेंट को पहचाना, क्या था पिताजी और माताजी का सपोर्ट कैसा था?
उन्हीं का सपोर्ट सबसे ज़्यादा था, क्योंकि एक अगर हम लोग गांव में ही पढ़े होते या हमारी सोच उतनी लेवल की ना होती शायद हम इस परीक्षा के बारे में सोचते भी ना, लेकिन उन्होंने बचपन से ही वो है ना पढ़ाई को प्राथमिकता दी, क्योंकि कई बार आर्थिक कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब रहती थी, लेकिन उसके बावजूद पढ़ाई कभी नहीं छोड़ी। मतलब अगर कोई भी कंडीशन, अगर लोन तक लेना पड़े, खेत तक बेचना पड़े तो वो कर देंगे, लेकिन पढ़ाई चलती रहनी चाहिए। तो पढ़ाई उनकी प्राथमिकता थी, क्योंकि वो इतना ज़्यादा करते थे तो हमारे अंदर भी एक जिम्मेदारी का एहसास था कि वो कर रहे हैं तो हमें भी कुछ करके दिखाना है, उनके सपनों पर खरा उतरना है। तो ये था।
तो उनको क्या मैसेज देना चाहेंगी जो अपनी बेटियों को जो है पढ़ाना नहीं समझते, पढ़ाते नहीं, या फिर उनकी जल्दी से शादी कर देते हैं, 12th भी नहीं कंप्लीट करवा पाती, उनको क्या मैसेज है? क्योंकि आप एक बेटी हैं और बेटियों को हम मानते हैं कि आपके माता पिता ने तो आपका गुणवत्ता पहचाना, आपके अंदर के टैलेंट को पहचाना। अगर हर माता पिता चाहे तो पहचान सकता है, जान सकता है, तो उनको क्या मैसेज देना चाहेंगी कि आप भी अपनी बेटी के साथ किस तरह से बिहेव कर सकते हैं?
सर यही कहूँगी कि आप अपनी सोच थोड़ा अच्छी रखिए। आप अगर इतनी संकुचित सोच के हो जाएंगे और आप ये सोचेंगे कि बेटी है एक बोझ है, फिर दहेज दे के शादी दे के जल्दी शादी करके उसको आप विदा कर दे रहे हैं, तो ये अब आप एक बेवकूफ़ी भरा फैसला ले रहे हैं अपने जीवन में। मैं इसे ये कहूँगी, आप मेहनत कीजिए, आपको उसके शादी की चिंता करने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। वो अपने पैर पर, वो अपने बल पर इतना वो स्ट्रांग बन जाएगी ना कि फिर वो आपको गर्व का अनुभव कराएगी। तो शिक्षा सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है और आप इस पर इन्वेस्ट कीजिए, बिल्कुल आपको नहीं भेद करना चाहिए बेटे बेटियों में।
कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि नहीं, हम जितना पैसे में खर्च, जिनका जितना इनकी पढ़ाई में खर्च करेंगे उतना उनके जो है शादी में खर्च कर देंगे। कुछ लोगों का ऐसी मानसिकता होती है हमारे ग्रामीण क्षेत्र में जहाँ से हम लोग आते हैं, तो उनको क्या मैसेज है?
सर यही मैसेज है कि अपनी सोच को आप थोड़ा व्यापक बनाइए और संकुचित सोच ना, इससे आपको कुछ भी नहीं हासिल होगा। आपकी बेटी भी हो सकता है कल को सुखी ना रहे, आप भी सुखी नहीं, क्योंकि वो अगर सुखी नहीं तो आप भी सुखी नहीं रह सकते हैं। और आप उनको चांस दीजिए, आप उनको पढ़ाइए, आप देखिए, उन पर थोड़ा भरोसा कीजिए आप, तो वो कुछ करके दिखाएंगे।
कहाँ तक पढ़ाई हुआ है आपका अभी तक?
बीए किया है सर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से।
यूनिवर्सिटी से बीए किए हैं बस, उसके बाद आगे नहीं?
नहीं, उसके आगे नहीं पढ़ा।
ये आगे तो सफलता मिल गया, अब आगे का क्या प्लान है? पीसीएस निकल गया, क्या यूपीएससी के तरफ भी नज़रें टिकी हुई हैं?
सर यूपीएससी ही मेरा मेन टारगेट था, क्योंकि पीसीएस का प्री निकल गया था भैया की वजह से, तो कि फिर ये निकला तो मेंस भी दिया, इंटरव्यू भी दिया, जो आगे का प्रोसेस पूरा होता है। अदरवाइज यूपीएससी ही मेन फोकस में रहता है। मेंस दिया है इस बार, देखते हैं आगे क्या होता है।
और क्या कहते हैं, मेंस के बाद जो है इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू में अगर सेलेक्ट हो जाती हैं तो क्या करेंगी इसको?
सर क्या करेंगे, एक सफलता है, एक लक्ष्य था जो सोचा था वो पोजीशन मिलेगी, तो उसके अनुरूप जो आपने सोचा है कि आप बन जाएंगे तो आप इस तरीके से सुधार करेंगे, आप इस तरीके से फील्ड वर्क करेंगे या आप ऐसे करेंगे, तो वो सब सपने सच होंगे।
माता पिता का रिएक्शन किस तरह का रहा है कि हमारे बच्चे डेप्यूटी कलेक्टर बन गए हैं, उनकी रिएक्शन क्या थी जब ये सुने कि दोनों ही सफल हुए?
वो मतलब उनके आंखों में तो बस आंसू थे, मतलब उनके संघर्ष का हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते उन्होंने कितना संघर्ष किया है। तो वो फिर जब आज वो फलीभूत हुआ, वो जब आज वो दिखा, तो वो फिर उनके आंसू रुके नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा खुश थे।
समझ गए कि हमारा पढ़ाया जो है, जितना भी हमने आज तक ये दिक्कतें उठाकर जो भी बच्चों को पढ़ाया वो सफल हुआ है ना।
सफल हुआ वो सफल।
ये बताइए, आपकी बहन, ठीक है, सगी बहन है, सफल हो गई है, ठीक है, और जो है जिस तरह से गाइड करते थे, किस तरह से इनको गाइड करते थे थोड़ा बताइए, क्योंकि स्टूडेंट भी इस वक्त देख रहे हैं।
जैसे कहा गया है खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, तो हम लोग गाइड भी एक दूसरे को करते थे, मोटिवेशन भी करते थे और एक दूसरे को देख के भी पढ़ते थे कि सामने वाला पढ़ रहा है तो हमें भी पढ़ना चाहिए। ये चीज़ था हमारे साथ। तो मतलब मिल के पढ़ते थे, किताबें साथ में ख़त्म करने के प्रयास करते थे। इस तरीके से तो चीज़ें बढ़िया होती गई। बाकी नैनी में यूपीएससी की तैयारी कोई माहौल नहीं है, कोई वो दिल्ली नहीं है। अगर हम लोग नैनी में रह करके तैयारी कर लिए तो इसकी वजह है कि हम दोनों सेम चीज़ की तैयारी करते थे और मन लगा के मेहनत करते थे।
कुछ लोगों के अंदर ये सवाल उठते हैं, अगर हमको सिविल सेवा परीक्षा निकालना है तो हमको दिल्ली जाना होगा, उनके लिए क्या मैसेज है आपकी?
घर पे माहौल बनाइए, घर से ही तैयारी करिए।
ज़रूरी नहीं है दिल्ली।
नहीं है दिल्ली जाना, बिल्कुल नहीं।
बताइए अब किस तरह से क्या कहते हैं, क्या मैनेज करेंगे, किस तरह से आगे का, इसके बाद जैसे बहन का तो यूपीएससी का टारगेट है, आपका क्या?
अभी तो मैं कुछ सोचा नहीं हूँ, बाकी समय मिला तो यूपीएससी देखूंगा, अगर समय नहीं मिला तो फिर एसडीएम की जो जिम्मेदारी।
इतने में ही खुश?
अरे इतने में ही क्या पर्याप्त है।
आप तो बहुत बड़ी पोस्ट होता है डिप्टी कलेक्टर।
बिल्कुल बिल्कुल।
गांव वालों में क्या माहौल है इस वक्त? चर्चाएं तो हर तरफ।
पूरे गांव में खुशी का माहौल है। हमारे गांव से आज तक कोई एसडीएम नहीं निकला था। हाँ, तो इसलिए गांव के लिए तो भाई बहुत बड़ी खबर है एक साथ।
प्रयागराज में सगे भाई बहन कभी एसडीएम नहीं बन पाए, मतलब
ये भी ऐसा सुना तो मैंने नहीं आज तक।
जान लीजिए प्रयागराज में पहला मामला है जब सगे भाई बहन सफल हुए हैं। और ये जो है बहन जो है ना, सगे भाई बहन, ये जान लीजिए बेटियों को अपने यहाँ क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्रों में बेटियों की जल्दी से शादी कर दिया जाता है, उनको पढ़ाया नहीं जाता। सीधा मैसेज उनको यही है कि इनको देखिए, माता पिता ने इन पर भी पैसा लगाया, बहुत पैसा खर्च किया, लेकिन आज वो बेटी नाम कर रही है, समझ रहे हैं। तो आप अपनी भी बेटियों को पढ़ाइए, पढ़ाई पर उनके ध्यान दीजिए, क्योंकि जो पढ़ाई में जो आप पैसा लगाएंगे, जो इन्वेस्ट होगा, वो कभी बेकार नहीं जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए।